गुना एमपी के ग्राम विजैपुर वाड नमबर 15 पुर्शोत्तम मास के सिपावन एकादशी पर महिलाओं के द्वारा पूरे गाओं के प्रदिक्षणा की गई और जगह जगह ग्रामिर जनू ने महिलाओं का स्वागत किया विजैपुर गाओं के सातों मंदिर पर जाकर भगवान के दर्शन किये वभजन किये पुर्शोत्तम महिले की कथा का वाचन पंडित घंश्याम भारगव जी के द्वारा किया गया मलमास की कथा पुर्शोत्तम मास के बारे में कहा गया कि इस मास को मलमास के नाम से भी जाना जाता था मलमास के इस नाम और बिना किसी वजह से इसके अस्तित्व को नकारा जाने लगा लेकिन मलमास के बिना वर्ष की गड़ना कर पाना संभब नहीं हो सकता था मलमास की गड़ना के बिना समय की स्थिति आव्यवस्थित हो सकती थी देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर